ब्रिम्निंग आइज निमस्ते आप लोग सब कैसे हो उमीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूं तो आल हम लोग करें चेस्ट का साइकेंड का योगा एक्सराइज तो स्टार्ट अग्सराइज नहीं अग्सराइज नहीं करना है जिनके मसेल्स वगर लूज वह आते हैं यहां से चेस्ट से, साइट से, उनके लिए है, जिनके नहीं जो बोलों भी अराम से कर सकते हैं इसको. अब ऐसे हमको, ऐसे लेना है, सॉलर के लिए भी और चैस्ट के लिए भी. इसे, साइट से, सॉलर के लिए भी. I'm next hold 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 एकदम आराम आराम से करना है stop अब बैसे दो ना हत्तों को पीछे की और आराम से रिलेक्स होके बैठना है दिख रही हूं ना मैं आराम आराम से आराम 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 से stop हातों रिलेक्स करना है next यह सॉल्डर और चेस्ट के लिए है stop आराम से करना है ताकि घर में जो बड़े बुजर गओ फैमिली में हर मैंबर को यह आराम से इसी ली कर सके उसे किया जा सके आराम से करना है कि तो कि क्यों हम सेथ हमारी ठीक रहेगी तो सब कुछ ठीक रहेगा और डॉक्टर का जाने से क्या फाइदा है नी बस पैसे बहुत गारने जहां तक हो सकता है हम लोग घर में ही योगा exercise या पार्क में करें और लाइफ में रूटिन गरानी चाहिए हमको कि हम लोग योगा करें या exercise करें या जिम जाएं जैसे भी आपको सूटिये बहलो, तो आप लोग कर सकते हैं, तो बात बहुत हो गई हैं, अब नेक्स्ट एक्सराइज, सोल्डर से चाहिट रखना है, दाउं, अब दाउं, एक्दमारा महरम से करना है, सिस्टे लोग कर दाउं, एक्दमारा महरम से करना है, हातों को सिर के पीछे रखना है कर दो झाल कर दो कर दो कर दो अजय को अजय को आपका हुआ आपका हुआ एंग कि अजय को आपका है इसे रोटेट करना है यह चेस्ट के लिए और सॉलर के लिए है दोनों साइड फ्रंट साइड और बैक साइड तुर मारा मुझेट रख्ष़ ने ने कर दो दो कि आप युटा भी युटाल ठाइब कर दो दो फ्टिक युट। रिलेक्स हाथों कुफ रिलेक्स करना है एकदम आरा मनम से करना है बोड़ी की शेप ऐसा आना चाहिए जेस्ट एक दिम बाहर निकलना चाहिए एकदम आरा मनम से करना है आए हम बजाएंगी ताली, ताली से हाड़ भी ठीक रहता है और मसल भी टाइट रहती है, गोज से पच्ची तारदा में बजाए बयारी है, तो गाई आप लोग मुझे से सपोर्ट कर रहे हो, मुझे सपोर्ट मिल रहा है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, और ऐसे मुझे सपोर्ट करते रहो, हाँ एक बात और शेयर करने थी, सुबह में आप लोग क्या कीजिए, दो अंजीर, 5-6 बादाम और 5-6 अकरोट के बीच जो आते हैं, वो लेना है, और पानी में भीगोना है रात को, और सुबह जल्दी से उठकर, जब भी आप उठते हो, 6 बजे, 5 बजे, 4 बजे, 7 बजे, 8 बजे, तो उसको एक ग्लास करिए, वो ट्राइ कीजिए, बेस्ट रिजल्ट आएगा इसका, तो इसी के साथ मेरे योगा हुआ कम्प्लीट, तो मिलते के लके नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना और अपने फामली का ध्यान रखे, बाई बाई, टेक केर, नमस्त्री